नमस्कार, मैं हूं अंशिता। बीजेपी चुनावों में हेरफेर करती है और ऐसी ही उसने 2019 लोकसभा चुनाव जीता। ये आरोप हमेशा बीजेपी पर लगते हैं, लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि इस बार ये आरोप विपक्ष ने बीजेपी पर नहीं लगाया है, बल्कि एक नामी यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर ने अपनी रिसर्च में दावा किया है कि 2019 आम चुनाव में गड़बड़ी हुई थी। 50 पन्नों के अपने रिसर्च पेपर में प्रोफेसर ने बहुत ही बारीकी से बीजेपी की कारस्तानी को बताया है कि कैसे उसने ये सारा खेल रचा और 2019 में बम्पर जीत हासिल की। अब इस रिसर्च पेपर के सामने आने के बाद से कांग्रेस और बीजेपी में घमासान छिड़ गया है। इस खबर पर आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो फौरन कीजिए और वीडियो को लाइक भी कीजिएगा। अब मुद्दे पर वापस आते हैं। तो मुद्दा यह है कि 2019 में हुई बीजेपी की बम्पर जीत पर एक बार फिर सवाल उठ गए हैं। ये बात इसलिए ज्यादा गौर करने वाली है क्योंकि ये सवाल किसी राजनीतिक दल या विरोधी ने नहीं उठाए हैं, बल्कि अशोका यूनिवर्सिटी के जाने माने प्रोफेसर सब्यसाची दास ने उठाए हैं। उन्होंने अपने रिसर्च पेपर में दावा किया कि 2019 में लोकसभा चुनाव के दौरान भाजपा ने गड़बड़ी करवाई थी, जिसकी वजह से उसे बड़ी जीत हासिल हुई। अब सब्यसाची का 50 पन्नों का ये रिसर्च पेपर सोशल मीडिया पर छाया हुआ है। इस पर बहस छिड़ गई है। सवाल उठने लगे हैं कि भाजपा ने भारत में 2019 का संसदीय चुनाव जीता, लेकिन क्या ये सब निष्पक्ष था या ये चुनाव धांधली से जीता गया था? क्योंकि सब्यसाची की रिसर्च वैज्ञानिक प्रमाण देती है कि भाजपा ने वोट में हेरफेर किया। यही नहीं, इसमें दावा किया गया है कि भारत के सबसे बड़े अल्पसंख्यक समूह मुसलमानों के खिलाफ लक्षित भेदभाव से हेरफेर किया जाता है। रिपोर्ट में बताया गया है कि सब्यसाची ने ये रिसर्च किस आधार पर की, उन्होंने ये डेटा कैसे इकट्ठा किया। तो रिपोर्ट में दिख रहा है कि इसमें 1977 से 2019 के चुनाव परिणाम, 2019 के लिए evm मतदान डेटा, नाम और वर्गीकरणकर्ता के साथ मतदाता सूची, राष्ट्रीय चुनाव सर्वेक्षण, गिनती पर्यवेक्षकों पर डेटा है। रिपोर्ट में दावा किया गया है कि बीजेपी ज्यादातर करीबी मुकाबले वाले चुनावों में जीत हासिल करती है, कांग्रेस ऐसा नहीं कर पाती। उनका दावा है कि करीबी मुकाबले वाला चुनाव किसी भी तरफ जा सकता है और ऐसा कोई कारण नहीं है कि बीजेपी ज्यादा जीत हासिल करे। रिसर्च में कहा गया है कि बीजेपी चुनावी हेरफेर के कारण ज्यादा जीतती है। वो मतदाताओं के नाम सूचियों से हटा देती है और खासकर मुस्लिम मतदाताओं का नाम हटाया जाता है। न केवल मतदाता सूची में मुस्लिम नामों को हटाया, बल्कि भाजपा किसी तरह मतदान प्रतिशत में भी हेरफेर करती है। यही नहीं, आंकड़ों का विश्लेषण बताता है कि जब चुनाव पर्यवेक्षक आईएएस की जगह राज्य सिविल सेवाओं से होते हैं तो बीजेपी की जीत ज्यादा होती है। अपनी रिसर्च के आधार पर दास ने दावा किया कि भाजपा ने 2019 के चुनावों में मतदाता हेराफेरी करके कम से कम 11 सीटें जीती हैं।
अब जैसे ही ये रिपोर्ट सोशल मीडिया पर आई, कांग्रेस को मौका मिल गया। उसने बीजेपी के खिलाफ मोर्चा खोल दिया, क्योंकि कांग्रेस तो हमेशा से ही बीजेपी पर धांधली करके चुनाव जीतने का आरोप लगाती है। कांग्रेस सांसद शशि थरूर ने इस रिपोर्ट को ट्वीट किया। इसके साथ उन्होंने लिखा कि ये रिपोर्ट भारतीय लोकतंत्र के सभी प्रेमियों को परेशान कर सकती है। अगर चुनाव आयोग और भारत सरकार के पास इन तर्कों का खंडन करने के लिए कोई जवाब है तो उन्हें विस्तार से जवाब देना चाहिए। यानी यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर ने कांग्रेस के हाथ में बीजेपी को घेरने का मुद्दा थमा दिया। अब इस रिपोर्ट ने बीजेपी को मिर्ची लगा दी, क्योंकि पार्टी फंस गई तो उसने इस रिपोर्ट को गलत ठहराना शुरू कर दिया। बवाल मचा तो बात यूनिवर्सिटी पर आई। इसके बाद यूनिवर्सिटी ने अपनी सफाई पेश की। तो यूनिवर्सिटी ने क्या कहा, उसने सफाई क्यों दी या उसे सफाई देने पर मजबूर किया गया, ये सब जानने से पहले उस प्रोफेसर के बारे में जान लीजिए जिनकी रिपोर्ट ने बीजेपी की हवाइयां उड़ा दी हैं। तो आपको बता दें कि सव्यसाची दास अशोका विश्वविद्यालय में अर्थशास्त्र के सहायक प्रोफेसर हैं और उन्होंने पीएचडी की है। उनकी विशेषज्ञता के क्षेत्र राजनीतिक अर्थव्यवस्था, सार्वजनिक अर्थशास्त्र और व्यवहारिक सूक्ष्म अर्थशास्त्र में निहित है। उनकी रिसर्च मुख्य रूप से लोकतांत्रिक प्रतिक्रियाओं से पैदा होने वाली समूह असमानताओं की जांच के इर्द गिर्द घूमती है। लेकिन उनकी इस रिपोर्ट ने तहलका मचा दिया। बवाल बढ़ता देख यूनिवर्सिटी ने खुद को इस रिपोर्ट से पूरी तरह अलग कर लिया। विश्वविद्यालय की तरफ से बयान जारी करके कहा गया कि इस रिसर्च पेपर में किए गए दावे किसी स्टाफ या फिर स्टूडेंट के निजी हो सकते हैं, इसका विश्वविद्यालय से कोई लेना देना नहीं है। विश्वविद्यालय के जर्नल में इसे जगह भी नहीं दी गई है। अशोक फैकल्टी छात्रों या कर्मचारियों द्वारा अपनी व्यक्तिगत क्षमता में सोशल मीडिया गतिविधि या सार्वजनिक सक्रियता यूनिवर्सिटी के रुख तो निर्धारित नहीं करती है। यूनिवर्सिटी ने अपने स्टेटमेंट में कहा कि अशोक यूनिवर्सिटी अपने एक फैकल्टी सदस्य के हालिया पेपर और उसकी सामग्री पर विश्वविद्यालय की स्थिति के बारे में अटकलों और हो रही बहस से निराश है। रिकॉर्ड के तौर पर अशोका यूनिवर्सिटी भारत के बेहतरीन विश्वविद्यालय के निर्माण, सामाजिक प्रभाव पैदा करने और राष्ट्र निर्माण में योगदान देने के दृष्टिकोण के साथ कई विषयों में शिक्षण और अनुसंधान में उत्कृष्टता पर केंद्रित है। अशोक यूनिवर्सिटी उस शोध को महत्व देती है जिसकी समीक्षकों ने समीक्षा की हो और जिसे प्रतिष्ठित पत्रिकाओं में प्रकाशित किया गया हो। अब जब बवाल मचा तो यूनिवर्सिटी ने अपना पल्ला झाड़ लिया। यूनिवर्सिटी के स्टेटमेंट पर सवाल खड़े हो रहे हैं कि उसने ऐसा क्यों किया। इस पर राजनीति के जानकारों का दावा है कि ये सब बीजेपी आलाकमान के दबाव में हुआ है, क्योंकि हम सभी जानते हैं कि ये यूनिवर्सिटी हरियाणा में है और हरियाणा में बीजेपी सरकार है। ऐसे में बीजेपी के खिलाफ बोलना यूनिवर्सिटी को भारी पड़ सकता है, इसलिए यूनिवर्सिटी ने इस रिपोर्ट से खुद को पूरी तरह अलग कर लिया।
खैर जो भी हो, लेकिन इस रिपोर्ट के आने के बाद से कहा जा रहा है कि बीजेपी पर धांधली के आरोप सिर्फ हवा हवाई नहीं लगते हैं। इस वीडियो में इतना ही। आपसे अनुरोध है कि यूट्यूब पर हमारे चैनल Article19 India को सब्सक्राइब कीजिए, फेसबुक पर लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा। आने वाले दिनों में हम और किन मुद्दों पर वीडियो बनाएं ये भी जरूर बताइएगा। ट्विटर हैंडल है Article19_India, इसको भी फॉलो कर लीजिए। नमस्कार।